Alia Bhatt और Ranbir Kapoor को सोशल मीडिया पर काफी ट्रोलिंग का सामना करना पड़ता है, लेकिन दोनों ही कभी इसकी परवाह नहीं करते। हाल ही में एक बातचीत के दौरान आलिया ने लगातार अपने ऊपर हो रही ट्रोलिंग के बारे में बात की। एक्ट्रेस ने बताया कि वह कभी-कभी वह ट्रोलिंग से परेशान होती हैं। आलिया ने कहा कि वह अपनी लाइफ में किसी भी चीज के बारे में शिकायत करने की स्थिति में नहीं है, क्योंकि वह भाग्यशाली है और उन्हें सब कुछ पाने का सौभाग्य मिला है। आलिया ने अपने सामने आने वाली ट्रोलिंग के बारे में बताते हुए कहा कि कोई भी इससे हैरान नहीं है, लेकिन वह इससे और भी अधिक पर्सनल इंसान बन गई है। ट्रोलर्स को जवाब देते हुए alia bhatt ने कहा, नेगेटिव कमेंट्स से कोई भी परेशान नहीं होता है। हो सकता है कि इस वजह से मैं भी अधिक निजी व्यक्ति बन गई हूं, लेकिन मैं इसके लिए किसी को दोष नहीं दे सकती। एक्ट्रेस ने आगे कहा, मैंने अपनी लाइफ में कभी पलटवार नहीं किया है या कहा है, आप मेरे बारे में ऐसा नहीं कह सकते। कभी-कभी बहुत ज्यादा झूठ बोला गया है। मैंने कभी भी कुछ भी नहीं कहा है। alia bhatt ने यहां तक कहा कि कभी-कभी उन्हें गलत तरीके से बोलने पर पछतावा होता है। बता दें कि कुछ दिन पहले एक्ट्रेस अपने एक वीडियो में दिखाती हैं कि कैसे उनके पति Ranbir Kapoor को उनके होठों पर लिपस्टिक पसंद नहीं है और वह अक्सर उनसे इसे पोंछने के लिए कहते हैं। इसके बाद से एनिमल स्टार को टॉक्सिक पति का टैग दे दिया था।